नमस्कार साथियो एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल लेंटी लाइफ में तो आज यह सेबेंध अप नॉमबर और इस सेशन में दा हिंदू इडिटोरियल का वोकेबली कवर करते हैं तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं उससे पहले वीड कया जाता है पीडियफ वहाँ से डाउंट नुट कर सकते हैं तो जाके जल्दी से ज्ण कर लीजिए आए देखते हैं आज का इंपोटेंट वर्ड तो फर्स्ट वर्ड है टेनौर की बात करें तो एक नावन यह क्या है एक नौन है तो वर्ड के साथ हम पार्ट परते चार क है उसका जो गाने का जो आवाज है ना ठीक है उसका रेंज क्या है थोड़ा सा नीचे है किस से जो उमेन का वाइस है तुसको क्या बोलेंगे टेन और बोलेंगे यानि कि गती बोल सकते हैं जो भाइस का जो मत्तब रेंज है उसको क्या बोल सकते हैं गती बोल सकते हैं तो सीन उमेंस भाइस ठीक है और गती इसका हिंदी मीनिंग हो गया सीनोनेम्स की बात करें तो ड्रीफ्ट टोन या मीनिंग या फिर गिस्ट हो गया तो बढ़ते नेश्ट वर्ड के तरफ देखिए सबसे अगर आपके समने कोई वर्ड दिख रहा है और इससे रिलेटेड आपके पा होगा और आपको पता चलेगा कि कितने मतलब आपको वर्ड याद है ठीक है और हम आपको डेली होमर देते हैं कि जो भी वर्ड आप सीख रहे हैं आपके कवर कराया जा रहा है उससे सेंटेंस बनाए और बहुत सरे स्ट्वेंट बनाते भी है और टेलिग्राम पर कर सकते है यहां पर कमेंट सेशन में आप कमेंट कर सकते हैं या फिर टेलिग्राम पर सेंटेंस बनाके सेर कर सकते हैं तो जहां आपको अच्छा लगे वहाँ पर कर सकते हैं तो आए देखते हैं इसका मिनिंग तो मतलब क्या होता है भेरी लावड होता है यहां पर यह एड्जेक्ट नहीं असांत है ठीक है बहुत तेज के बदले असांत भी बहुत सकते हैं जो मतलब कोई चीज जो बहुत जोड़ का हो लाउड हो पिक्चर में भी देख सकते हैं पिक्चर से जब रिलेट करेंगे वर्ड को तो इजली याद हो जाएगा इसलिए हम अच्छा-च्छा जो भी रिलेटेड पिक्चर होता है वहां यहां पर इंसर्ट कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि कोई चीज जो बहुत लाउड है तो इसके मतलब बरदास से बाहर है जो परसन से बाएब लीए कि असका से कराने लगा तो इसको क्या बोल सकते हैं जो काफी ज्यादा असान्त हो कई चीज कि का मैं स्पाइट। यहां पर क्या है इसका मीनिफी होता है यानी की जवर ईए सपाइग्स पा değil है् यानि ज़skता lub जयान है उसको मतलब एक ग्रू park छोफ बहुत सारे मतलब अलग-अलग देश के स्काइड होता है जो इसका अजून्ट करते हैं Semac समस्घ में आ गया होगा मतलब क्या होता है यानि आप बहुत सारे मूवी में देखेंगे j vors यह समर्रूस काम कर रहा है और उसका गम कर रहा है बहुत सारे जासुस पाइब होता है a person who betrays their friends their countries etc by giving away secret about them by lying or to or about them or by doing other things that will harm them यानि कि ऐसा person जो क्या कर रहा अपने दोस्त को अपने देश को सब को क्या कर रहा धोखा दे रहा हो उन लोगों क्या कर रहा धोखा दे हो यानि क्यों कोई secret जानता हो और दूसरे से बता रहा हो तो उसका मतलब क्या होगा धोखा ही नहीं होगा आप किसी से अपने दोस्ते आप अपना सबसे सिक्रेट बात बता है उस पर आप विश्वास करके ही बताएंगे और वो दूसरों तक वो चीज पहुंचाने लगे तो आपके नजर में क्या होगा धोखा ही होगा तो ऐसा इंसान जो देश का खबर दूसरे देश में पहुंचा रहा है दूस्मन को बता रहा है तो धोखा होगा धोखा देना होगा ठीक है उसका मतलब जिससे नुकसान हो सकता है तो ऐसे इंसान को ट्रेटर बोल सकते हैं देश द्रोही या फिर धोखेबाज सीनोनेम की बात करें तो रेनिगेड हो सकता है बेट्रेयर हो सकता है डिफेक्टर हो सकता है फिर डिजर्टर हो सकता है तो यह सब से शीमोनीम सो झायेंगे जिसका मिवीनेंग सेम होता है ठीक है जिसका मिनिंग से related रिल्लेटेड है यानि की धोखे होसाओ सकते हैं दिश्द्रोही बोल सकते हैं कि नेश्ट वार्ड है रीगिंग रीगिंग की बात करें तो एक नाउन है रीगिंग क्या है एक नाउन है जिसका मिनिंग होता है दरोप्स डेट सब्पूर्ट दमास्ट एंड सेल्स अफ बोट और सीव आप देखे होंगे जब जिसे मानलेजिए आपको पिक्चर का पिर फेर इसका हôm दिंग होजाएगा सिनोनेम की बात करें तो टैकल डियर से हावा 2 मतलब जीस से हावा ओना sam हुदर हम घुमा देंगे उसको पाल भी बोला जाता है नाव का पाल उससे उष्णायद के सपीद में पहुcus जाता है जहाँ आपको जाना होता है झाल स्ब्सक्राइब नेस्ट वर्च आपको मतलब करें था इस इस दस नहीं धो करना है अपने सक्सक्स्थ पर फिर दूसरों के फेलीयर पर जाइब कॉने पलटास्थ लिए अपने सफ़लता लेकिन दूसरों के failure पर भी वह ज्यादा खुस होंगे तो प्रफूलित होना इसका हिंदी मिनिंग हो जाएगा synonyms की बात करें बॉस्टेड हो सकता है ब्रैग्ड हो सकता है फिर प्रिंड हो सकता है तो यह सब इसके सब्सक्रणे की बात करें तो नेश्ट वर्ड की बात करें इंबोल्ड यहां पर वार्व है जिसका में होता है याने कि किसी को फिल कराना क्यों काफी या बहादूर है क्या है बहादूर मतलब निजड़ है या फिर बहुत ज़्यदा confident है तो हॉसला बढ़ना इसको बोल सकते हैं मानने जी किसी को आप बहुत ब्रेव हो तुम कुछ भी कर सकते हो तो उसका होसला और ज्यादा बढ़ जाएगा अगर उसका काम करने का रेट अगर 80% होगा तो 99% हो जाएगा ठीक है तो सब किसी को थोड़ा सा मोटिवेट करना चाहिए कभी किसी को डी मोटिवेट नहीं करना चाहिए करेज करना चाहिए ठीक है हर किसी इसको थोरा से encourage करना चाहिए ताकि वह आपने life में कुछ आछा हासिल कर सके तो involved and मतलब क्या होगे होसला बढ़ाया इन करेज इसका सीनोनेम सकता है cheered हो सकता है होटेंड हो सकता है फिर azure हो सकता है यह सब क्या होगए इसके यहां पर पिक्चर भी रिलेटेड थोरा सा लग रहा है अगर आप होसला बढ़ा देंगे तो काम करने का जो उसका रेट है वो थोरा सा हो सकता है या फिर चांस भी बहुर जाता है अब देखते हैं नेश्ट वर्ड की बात करें तो नेश्ट वर्ड है इस पैकलेशन यहां पर क्या है एक नाउन है क्योंकि लाश्ट में आयों अया है हम बार बार आपको बताते हैं कि जो होता है और आपको पता चल गया होगा मतलब जानगा होंगे जो भी सफिक्स होता है पार्ट सबस्पीज का तो आने वाले एक्जाम में इसके मिनिंग की बात करें तो इसका मिनिंग होगा दा एक टाफ फॉर्मिंग ओपीनियन से बाट वाट हैपन और वाट माइट हैपन वैना कुछ जानने कि क्या हो रहा है ठीक है तो उसको क्या वो सकते हैं इससा हम बोल सकते हैं ऐसा ही अपना opinion दे देना अपने अनुमान पर तो सिनोनेम्स की बात करें तो सब पोजीशन कंजेक्ट्टर गेस या फिर हाइपोथेसिस यह सब क्यों होगे इसके सिनोनेम्स होगे तो बहुत बार देखिए जैसे यहां पर किसी चीज़ का गराफ दिखाया गया है सियर मार्केट का ठीक है सियर मार्केट में कुछ हैसा ही होता है अगर ठीक से टेक्निकल एनलाइस नहीं करते हैं और ऐसे ही आप मतलब जिसमाली जीए कि गराफ ऐसे चल रहा है और आपको लाइप में बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है और जो भी ट्रेडर है उनको तो काफी ज़्यादा लॉस हो जाएगा तो इस पर लेसा मतलब समझ गाना कि क्या होगा अनुमान लगा लिए कि आज मार्केट अप जाएगा और वैसे आप कुछ ट्रेडिंग कर लिए तो लगान etill डिपीकल्प्रबलम और सिटुएशन यानिकि आपके लाइप में कोई बहुत ज्यादा समस्या चल रहा है है जो कठीन हो तो उसको कैसे डिल करना है उसके लिए मतल्बू सटेकल और एकटिंगर इस से समाथ में निपट ऊको सुल जाल तम RNA निपर शेंवाकर Trayा कोई भी प्रब्लम हो समस्या उससे क्या करना डील कर लेना अब देखते हैं नेश्ट वर्ड और यह आज के सेशन का लास्ट वर्ड रहेगा वर्ड एज़र्ड एक एड्जेक्टिव है ठीक है एक एड्जेक्टिव है जिसका मिनिंग होता है सर्टेन टू हैपन मतलब कोई च इसके सीनोनियम हो जाएंगे जिसका मिनिंग क्या होता है कि आत्म विश्वासी होता है तो एक बार साथ में रिवाइज किपे उड्ट क्या है एक यह स्ट क्या होता है अजह से कद प्रक्राने को जलते हों एक अ कर दे स्ट हैं कि यह स्मॉल डेंट वाज दियर ऑन देख रहें यहां तक तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा सेशन अच्छा लग रहा होगा और हम नहीं बना रहा है तो आज से से सिंसियर होके प्रामिस किजे कि आप होमवर्क बनाएंगे और कमेंट करेंगे या फिर टेलीघरप करेंगे नेश्ट ने बना झाल